नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करते हैं कि आप लोग बढ़िया होंगे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम भारत के एक ऐसे राज के बारे में जानेंगे जिसे ज्वेल ओफ इंडिया यानि की भारत का गहना भी कहा जाता है बिलकुल सही सुना आपने यह राज भारत की सुन्दल लड़कियों का घर भी माना जाता है पर क्यों और भारत का एक ऐसा राज जो अपनी प्राकृत सुन्दरता की वज़े से दुनिया भर के परेटकों को अपनी और आपकरसित करने पर मजबूर कर देता है और क्या आप जानते हैं कि दुनिया का मात्र एकलोता तैरता हुआ नेशनल पार्क भी इसी राज में इस्थित है या भारत का एक ऐसा राज है जहां का कल्चर और रित रिवाज बहुत ही खुबसूरत और लुभावना है और यहां की लड़कियों से जुड़े बहुत से ऐसे तथ्य मोजूद हैं जो आपको चौका देंगे दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं भारत के पुरुवत्तर में बसे एक बेहदी खुबसूरत राज मरीपुर की दोस्तों वीडियो को सुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखेगा वरना आप मरीपुर राज के बारे में बहुत सी ऐसी जानकारियों को मिस कर देंगे जिने आपको जानना जरूरी था क्योंकि यह वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग और जबरजस्ट होने वाला है तो आप इस वीडियो के साथ बने रहें मरीपुर राज भारत के सेवन सिष्टर राज्यों की स्रील में से एक आता है और यह राज उत्तर से नागलेंड, दच्छिर से मिजोरम, पस्चिम से असम और पुरु से मेमार के साथ अपना बॉडर साज़ा करता है दोस्तो इस खुबसूरत राज की राज़दानी इंफाल है जो कि यह सहर इस राज़का सबसे घनी अबादी वाला सहर भी है मरीपुर राज़की जनसंख्या 28,55,000 के आसपास है और इस राज़का कुल छेतरफल मात्र 22,347 स्कॉयर किलो मीटर है क्या आप जानते हैं कि हमारे देश के लिए गर्मानवित मेडल लाने वाली महिला मेरी कौम ये भी हमारे देश के मरीपुर राज़ से ही आती है लेकिन दुर्तो यह राज मियमार से सठा होने के कारण यहाँ पर काले धंदे भी आपको बहुत देखनी को मिलेंगे यहाँ पर हतियार तसकरी के बहुत से ऐसे मामले देखी गए हैं क्या आप जानते हैं कि यह राज लुभावने नजारों, सांत जीलों, खामोस पहाडियों, खूपसूरत बगानों और अध्भुत कल्चर का जवर्जस्त संगव है मरिपुर राज का इतिहास लगभग 1500 इसा पूरू का है यहाँ पर आपको एतिहासिक मानो बस्ती के साथ साथ बहुत सी ऐसी गुफाएं देखने को मिलेंगी जिसे कि आपको एक अलगी दुनिया में होने का एहसास होगा और यही वज़ा रही है कि परेटको के लिए यह राज एक स्वर्ग की समान है दोस्तो आपको यह वाजन कर आश्चर होगा कि यह जो आज यूरोप के बहुत से देशों में पोलो गेम को बहुत ज़्यादा खेला जाता है इसकी भी उत्पत्ति हमारे राज मरीपुर से हुई थी हैना हमारे देश के लिए एक गर्व की बात दोस्तो बहुत से ऐसे मार्केट आपने देखे होंगे जहाँ पर तरह तरह की चीजे मिलती है लेकिन क्या आप जानते हैं की मरीपुर राज में एक ऐसा मार्केट इस्तित है जो केवल महिलाए ही चलाती है जी हाँ दोस्तो इस मार्केट का नाम है इमा किथेल वूमेन मार्केट असल में दोस्तो इस मार्केट की खास बात या है कि इस मार्केट में दुकान रखने वाली केवल महिलाए ही होती है और या मार्केट लगभग 500 सालों से ऐसे ही चला रहा है मडिपूर के इंफाल में बसा या बजार लंबे समय से महत्पोन व्यपारिक केंद्र रहा है और इस मार्केट में आपको फैसनेबल कपडे से लेकर सबजिया आभूसन, मसाले और सभी तरह की रोजमर्रा की चीज़ें आसानी से मिल जाएंगी मडिपूर का पहनावा बहुत ही सुन्दर और आकर सक होता है यहां की सांस्कृतिक रीत रिवाज आपको बहुत ही अच्छा लगेगा यहां के तेवारों में जातर हां से किये गए नकासी वाले कपड़े ही इस्तिमाल किये जाते हैं यहां पर भारत के अन्य राज्यों की तरह ही सभी तेवारों को धूम धाम से एकता के साथ मनाया जाता है भरले ही मडिपूर राज में क्रिश्चन और हिंदों की अबादी 41-41% है लेकिन यहां पर आपको संप्रदाइकता बहुत कम देखने को मिलती है और यहां पर मुसल्मानों की जनसंख्या लगभग 9% के आसवास है दोस्तो मडिपूर का खाना बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी होता है यहां पर आपको साकाहारी भोजन बाख खुबी खाने को मिलेगा यहां ज्यातर लोगों का मुख्य आहार, चावल और मचली है और साकाहारी लोगों के मुख्य भोजन में ज्यादातर पुदीना, जीरा, धनिया, काली मिर्च और खाने में तेल का इस्तेमाल बहुत ही ज्यादा किया जाता है अगर आप कभी मणिपूर आएं तो यहां का फेमस डिस, चाम थोंग का स्वाद चखना मत भूलिएगा क्योंकि यह स्वाद आपको हमेसर मणिपूर की याद दिलाएगा आपको यह बाद जलकर आश्यर होगा कि मणिपूर राज में विस्णूपूर जीले में इस्थित एक ऐसा तैरता हुआ निस्नल पार्क है जिसे लोग तक जील के नाम से जाना जाता है यह पार्क दुनिया का मात्र एकलोता निस्नल पार्क है जो जीलो के बीच ओ बीच बसा है यह फ्लोटिंग निस्नल पार्क अपने भारत में ही नहीं पूरी दुनिया में फेमस है क्या आप जानते हैं कि भारत में सबसे सुंदर गढ़न वाली लड़कियों का राज भी मड़िपूर को ही कहा जाता है यहां की लड़कियां खुपसूरती के मामले में भारत के टॉप नमबर पर आती हैं हमारे मणिपूर राज की लड़कियां बहुत ही सुन्दर और आकरसक होती हैं और यहां की लड़कियों की साथ चर्ता दर भी भारत के कई राज्यों से काफी अच्छा है यहां की लड़कियों की साथ चर्ता दर लगभग 80% के आसपास है तो दोस्तो ये थी भारत के सबसे खुबसूरत और मनमोहत नजारों का राज मरिपूर के बारे में Amazing Facts आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ में ये भी बताएं कि अगला वीडियो आप किस देश या राजिपर देखना चाहते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें अगर पसंद नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्यों पसंद नहीं आया फिर मिलते हैं अगले एक नए वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरम चैनल सब्सक्राइब करके चाहिएगा दोस्तों